नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24। Bihar public service commission की ओर से बिहार शिक्षक भर्ती यानी कि टीआरई 3 की नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। आप देख पा रहे होंगे 7 तारीख को ही ये नोटिस जारी कर दी गई है। 7/2/2024 को इम्पोर्टेंट नोटिस और एडवर्टाइजमेंट दोनों यहाँ पे जारी कर दिया गया है। क्लास 1 टू 5 के शिक्षक, क्लास 6 टू 8 शिक्षक और क्लास 9 टू 10 शिक्षक, क्लास 11 टू 12 शिक्षक और special school teacher 9 to 10 और एजुकेशन डिपार्टमेंट एंड इसके अलावा जो है क्लास 1 टू 5 और 6 to 10 and class 11 to 12 under जो S C S T welfare department के अंतर्गत स्कूल है उन इन सभी स्कूलों के लिए जो है वैकेंसी निकाल दी गई है। तो नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे यहाँ पे प्रकाशित कर दी गई है, डेट वगैरह जारी कर दी गई है। नोटिस यहाँ पे आप डाउनलोड भी आ, हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। विज्ञापन संख्या 22/2024। तो शिक्षा विभाग एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति जनजाति कल्याण विभाग बिहार के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। यानी पूरे भारत के नागरिक इसमें आवेदन कर सकते हैं, यानी डोमिसाइल जो है अभी भी लागू लागू नहीं किया गया है। अब देखिए ऑनलाइन आवेदन की बात करें तो देखिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया जो है वो दस जन दस फरवरी से शुरू हो जाएगी और जो एप्लीकेशन फीस जमा करने की अंतिम तारीख है वो 23 फरवरी 2024 है। लेकिन अगर आपका एप्लीकेशन फ़ीस 23 फरवरी तक जमा नहीं होता है तो आप लेट फाइन के साथ जो है 25 फरवरी तक जमा कर सकते हैं। ठीक है, देख सकते हैं विलंब शुल्क के साथ रजिस्ट्रेशन एवं भुगतान जो है 25/2/2024 तक कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन जो है प्रारंभ होगा 10 फरवरी 2024 से और लास्ट डेट जो है ऑनलाइन आवेदन करने की 25 फरवरी 2024 है, जो कि अविस्तारणीय है, यानी इस डेट को और आगे नहीं बढ़ाया जाएगा क्योंकि एग्जामिनेशन जो है वो दो मार्च में ही होनी है। 7 से लेकर 17 मार्च के बीच ये एग्जामिनेशन होनी है, इसलिए ये डेट जो है नहीं बढ़ाई जाएगी। इसके अलावा अगर हम लोग नोटिफिकेशन की बात करें तो नोटिफिकेशन में देखिए इस बार क्लियर कर दिया गया है, अपेयरिंग वाले कैंडिडेट को यहाँ पे मौका नहीं दिया जा रहा है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे दिया गया है कि जो परीक्षा, इस परीक्षा में वही लोग शामिल हो सकते हैं जिनका शैक्षणिक प्रशैक्षणिक योग्यता कंप्लीट है, यानी कि बी एड डी एड जो भी आपकी डिग्री है वो कंप्लीट होनी चाहिए और जो सी टेट एस टेट वगैरह है वो पास होना चाहिए। अपेयरिंग कैंडिडेट को देखिए, अपेयरिंग कैंडिडेट को सम्मिलित नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो अपेयरिंग कैंडिडेट वालों को मौका नहीं मिलेगा इसमें। तो जो 22-24 वाले धरना प्रदर्शन वगैरह कर रहे थे उन लोगों को भी मौका नहीं दिया गया। इसके अलावा देखिए इसमें मुख्य रूप से जो है एनआईओएस को बाहर कर दिया गया है, साफ साफ यहाँ पे लिख दिया गया है। आप देखेंगे वैकेंसी में। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बताया गया है कि जो एनआईओएस की डिग्री है, देख सकते हैं शिक्षा विभाग बिहार के पत्रांक संख्या बाईस तेईस दिनांक सात बारह दो हज़ार तेईस के आलोक में एनआईओएस द्वारा प्रदत्त 18 महीने के डीएलएड की उपाधि मान्य नहीं होगी। तो एनआईओएस वालों को डायरेक्टली बाहर कर दिया गया है, इस बार फॉर्म भी भरने को नहीं मिलेगा। बाकी सभी नियम जो टीआरई टू में थे वही नियमें नियम इसमें भी लागू किया गया है, ज़्यादा कोई परिवर्तन नहीं है। जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पहले थी वही सब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें भी है, जो पहले था टीआरई टू में वही टीआरई थ्री में भी दिया गया है। इसके अलावा और क्या चेंजिंग की गई है उसको अगर आप जानना चाहते हैं बिल्कुल सरल भाषा में, क्योंकि ये नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है, ठीक है, अगर आप एक एक करके पढ़ेंगे तो इसको बहुत ज़्यादा समय देना होगा। तो इसके लिए बिल्कुल सरल भाषा में और शॉर्ट शब्दों में आपको समझाया गया है रोजगार बिहार डॉट कॉम पे, जिसको आकार आप यहाँ पे खोलकर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन भी लगा दी गई है। अप्रॉक्स सीटों की संख्या की बात करें तो जो बीपीएससी की ओर से घोषणा की गई थी कि लगभग पचासी हज़ार सीटों पे ये वैकेंसी आएगी, लेकिन इसमें बदलाव होने की संभावना है क्योंकि अभी जो है नोटिफिकेशन सिर्फ दे दिया गया है, लेकिन सीटों की संख्या के बारे में कहा गया है कि जो शिक्षा विभाग की ओर से प्राप्त होगा वो बाद में प्रकाशित किया जाएगा। देखिए मैं आपको दिखा, ये देखिए रिक्ति के बारे में बताया गया है कि शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय कक्षा एक से पाँच एवं मध्य विद्यालय कक्षा छः से आठ, विद्यालय अध्यापक तथा माध्यमिक माध्यमिक कक्षा नौ से दस और विशेष विद्यालय अध्यापक कक्षा नौ से दस एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय कक्षा ग्यारह से बारह के विद्यालय अध्यापक के पद के लिए विषयवार रिक्ति जिला आरक्षण रोस्टर समेकित रूप से प्रशासी विभाग द्वारा उपलब्ध कराने के बाद आयोग की वेबसाइट पर यानी बीपीएससी की साइट पर प्रदर्शित की जाएगी। तो अभी जो है सीटों की संख्या कंफर्म नहीं की गई है कि जो क्लियर कितना होगा, सिर्फ एक लमसम बता दिया गया था कि पचासी हज़ार होगी, लेकिन इसमें जो है विषयवार कितना होगा ये सब जानकारी जो है अभी जिला से रोस्टर प्राप्त होने के बाद अलग से दिया जाएगा। और ज़्यादा कुछ इस नोटिफिकेशन में विस्तार से नहीं बताया गया है। बात करें कि सैलरी वगैरह, तो सैलरी वगैरह वही है जो पहले था, वही सब नियम, सारा नियम वही रहेगा, कोई चेंजिंग नहीं है। सिर्फ एग्जामिनेशन में थोड़ी सी बदलाव की गई है। डेट वगैरह आपको यहाँ पे भी रोजगार बिहार डॉट कॉम पे देखने को मिल जाएगी। और एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह जो पहले थी वही एप्लीकेशन फ़ीस इस बार भी लगेगी, देख पा रहे होंगे, ठीक है, इस बार भी एप्लीकेशन फ़ीस वही रहेगी। और यहाँ पे आगे बढ़े तो देखिए उम्र उम्र की बात करें तो क्लास वन टू फाइव के लिए देख सकते हैं वही उम्र निर्धारित की गई है जो टी आर ई टू में दी गई थी। और एलेवन ट्वेल्व या नाइन टेन के जो टीचर हैं उनके लिए भी वही एज क्वालिफिकेशन रखा गया है जो टी आर ई टू में था। आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। तो आगे बात करें योग्यता की, तो योग्यता में सिर्फ जो है एन आई एस को बाहर कर दिया गया है, बाकी सेम टू सेम पहले जैसा ही रखा गया है, कोई चेंजिंग नहीं है। तो आकर ये सब भी आप यहाँ रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आके चेक कर सकते हैं कि परीक्षा में क्या बदलाव हुआ है। तो परीक्षा में वही जो टी आर ई टू में बदलाव किया गया था, भाषा सब्जेक्ट वन टू फाइव से जो अलग से था तीस, चालीस और अस्सी का कॉम्बिनेशन जो था उसे हटाकर सिर्फ यहाँ पे भाषा में तीस क्वेश्चन कर दिया गया और सामान्य अध्ययन में एक सौ बीस क्वेश्चन कर दिया गया। तो यही चेंजिंग है, बाकी जो आपका सिक्स टू एट में सेम है। भाषा के लिए तीस क्वेश्चन होंगे, सामान्य अध्ययन के लिए चालीस क्वेश्चन होगा और जो जो आपका सब्जेक्ट है, संबंधित विषय है, उससे अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है सभी में पूछा जाएगा। देख पा रहे होंगे वन टू फाइव में भी, सिक्स टू एट में भी और नाइन टेन में भी और इलेवन ट्वेल्व में भी। तो सेम प्रक्रिया है जो पहले टी आर ई टू में थी वही टी आर ई थ्री में भी रखी गई है। कितना मार्क्स में होना चाहिए सी टेट में, ये लोग बहुत ज़्यादा कैंडिडेट पूछते हैं। तो सी टेट में आप देख लीजिए ध्यान से, आप अपने कैटेगरी के अनुसार बिहार में इतने नंबर आपके पास होंगे तो आप सी टेट उत्तीर्ण माने जाएंगे। अगर आप जनरल कैटेगरी मेल्स, जनरल और ई डब्ल्यू एस पुरुष है तो आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए सी टेट में, नब्बे अंक होनी चाहिए, ठीक है। और ई जनरल ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए पचपन परसेंट अंक होनी चाहिए, यानी कि साढ़े बिरासी अंक पास माना जाएगा। और बी सी बी सी के लिए पचपन परसेंट, वही साढ़े बिरासी अंक होनी चाहिए। और वही S C S T female female के लिए पचास परसेंट यानी कि पचहत्तर अंक जिनके पास है सी टेट में वो पास माने जाएंगे। चाहे वो सी टेट का देखिए, जैसा कि सी टेट में तो क्वालिफाई नहीं लिखा रहेगा, लेकिन फिर भी अगर आपके पास पचहत्तर नंबर है तो आप पास माने जाएंगे, आप आवेदन कर सकते हैं। अदर स्टेट के कैंडिडेट जो होंगे मेल फीमेल, उनके लिए सिक्सटी परसेंट ही रहेगा, नब्बे अंक होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे बात करें सीटों की संख्या की, तो जैसे ही रोस्टर के अनुसार सीटों की संख्या आती है तो मैं यहाँ क्लास वाइज यहाँ पे आपको उपलब्ध करवा दिया जाएगा। अप्रोक्स लगभग जो है पचासी हज़ार के आसपास सीटें आने वाली है, तो जैसा ही आएगा वो मैं आपको अलग से अपडेट कर दूंगा, ठीक है। अगर आप पीडीएफ सिलेबस देखना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो सिलेबस आप विस्तार पूर्वक यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ऑनलाइन करने के लिए लिंक भी आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे नोटिस भी पढ़ सकते हैं, नोटिफिकेशन भी यहाँ पे दिया हुआ है और नियमावली भी आकर चेक कर सकते हैं। और ज़्यादा कुछ नोटिफिकेशन में नहीं है दोस्तों, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, नई वैकेंसी के साथ साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।